नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa हेल्थ चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आजकल के युग में जो मोटापा है वो बहुत ज़्यादा फैल चुका है और इतना मोटापा फैल चुका है कि जो छोटे बच्चों से लेकर के या कोई भी व्यक्ति है, मोटापा इस तरह फैल रहा है जैसे कोई ये भी एक बहुत बड़ी महामारी का रूप ले रहा है। तो मैं चाहूँगा दोस्तों, ये छोटे से तरीके आपको मोटापे से बचाए रखेंगे और बहुत सारे रोगों से भी। दोस्तों, मोटापा हमारे लिए कितना घातक है ये आप लोग शायद कुछ जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं। मोटापा हमारे बॉडी के अंदर शुगर को जन्म देता है, घुटनों का दर्द का को जन्म देता है, कमर की दर्द को जन्म देता है और बहुत सारे रोगों को ये जन्म दे देता है। और मोटापा जो है हमारे जो पेट होता है या हमारे बटक के हिस्से होते हैं, वही उनमें मोटापा आता है। तो दोस्तों, मोटापे से बचने के लिए आपको किसी प्रकार की किसी औषधि लेने की ज़रूरत नहीं है और आपका मोटापा ऐसे पिघलता जाएगा जैसे आप सर्दियों के दिनों में जमा हुआ घी जो है, जमा हुआ घी जो होता है, अगर जैसे उसको आग के ऊपर रखते हैं तो पिघलना शुरू हो जाता है। ये मैं आपको तरीके बताने जा रहा हूँ। इससे आपकी चर्बी जो है तेज़ी से पिघलना शुरू हो जाएगी, खून बनना शुरू हो जाएगा, आपके अंदर ताकत आना शुरू हो जाएगी और आपको फुर्ती का महसूस होगा और आपके अंदर जो आलस्य आ चुका है वो भी दूर होगा। तो दोस्तों, अब आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन रहेगा मेरा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे आ, माताएं हैं या ऐसे व्यक्ति हैं जो मोटापे से परेशान होकर के ना जाने कैसी कैसी औषधियों का इस्तेमाल कर रहे हैं और जिनका साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होता है और उनको बाद में फिर पछताना पड़ता है। दोस्तों, ये सभी माता भाइयों से ये मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस वीडियो को कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो पहला जो तरीका क्या है मोटापे को दूर करने के लिए, इसके अंदर मैं एक जो घरेलू नुस्खा है वो बताऊंगा और एक इसके लिए एक योग मुद्रा है और जिसका नाम है सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा किस तरह से लगाई जाती है ये मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। सूर्य मुद्रा आपको कितनी टाइम करना है और कितनी देर करना है। दोस्तों, सूर्य मुद्रा आपको सुबह उठ करके फ्रेश होकर के आपने खाली पेट करना है और इसको आधा घंटा करना है, आधा घंटा शाम को करना है। दोस्तों, आप एक हफ्ते में देखेंगे, वेट करके देख लीजिएगा, आपका मोटापा डाउन मिलेगा। और सूर्य मुद्रा को किस तरह लगाया जाता है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सूर्य मुद्रा जो है, जैसे ये उंगली है, आपने इस तरह से ये जो आपकी बड़ी उंगली है अंगूठे के नीचे देनी है और ये बाकी उंगलियां जो हैं वो ऐसे सीधी रहनी चाहिए। ध्यान से देखिएगा, उंगलियों की पोजीशन जो है दोस्तों इसके अंदर बिल्कुल सही रहनी चाहिए। अगर आप उंगलियों को इस तरह रखते हैं, अपने जैसे रखी, ऐसे रख दी, ऐसे रख दी, तो आपको किसी प्रकार का इसमें फ़ायदा नहीं होगा। उंगलियों की पोजीशन जो है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए, बिल्कुल सीधी और ऐसे बराबर। ये चीज़ का ध्यान रखें। आप इसको बैठ करके कर सकते हैं, लेट करके कर सकते हैं और ऐसे करके, ऐसे सूर्य मुद्रा लगा करके आपने अपने दोनों हाथों को घुटनों के ऊपर रख लेना ऐसे, और इसको आप आधा घंटा करिए। दोस्तों, आप एक हफ्ते में देखेंगे कि आपका मोटापा जो है कितने किलो घट जाता है, ये भी आप महसूस कर लेंगे। दूसरा, आप इसके साथ एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं जो मोटापे में एक बहुत ही लाजवाब चीज़ मानी जाती है, जो आयुर्वेद के प्राचीन ग्रंथ हैं उनके अनुसार बता रहा हूँ और मैंने प्रयोग करके भी देखे हैं, लोगों को फ़ायदा हुआ है। तो इसके अंदर क्या करेंगे आप, चार छः इंच का आपने एक गिलोय का टुकड़ा लेना है। गिलोय लोग सभी जानते हैं। अगर गिलोय आपके घर में अंगूठे के बराबर मोटी है या कनिष्ठिका उंगली के बराबर मोटी है तब तो बात चलेगी। अगर छोटी मोटी पतली जो बारीक होती है वो नहीं चलेगी, तो उसका आपको फिर कम से कम डेढ़ दो फुट का टुकड़ा लेना पड़ेगा। उसको आप पहले धो करके और उसको थोड़ा सा कूट करके अच्छी तरह उसको कूट लें। कूटने के उपरांत उसको आप उसको बॉयल करना शुरू कर दीजिए। और फिर क्या करें, उसके अंदर आप त्रिफला चूर्ण डाल दें। बॉयल करने के साथ साथ ही आप उस बेल को भी बॉयल करें और त्रिफला चूर्ण को भी आप बॉयल करें। और जब अच्छी तरह जितना चाय उबालते हैं हम, जितना चाय को टाइम लगाते हैं, तो उतना बॉयल करके आप क्या करेंगे, उसको फिर छान लेंगे। छानने के उपरांत आप उसके अंदर एक चम्मच शहद का डाल दें। और फिर क्या करना है आपने, उसको हमने चाय की तरह खाली पेट ही पीना है और कम से कम एक दो घंटे कुछ भी नहीं खाना है। दोस्तों, आप देखेंगे कि आपका मोटापा जो है बिना किसी दवाई के, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के घटना शुरू हो जाएगा। और बहुत सारी जो मैंने आपको चीज़ें बताई, जिनके मैंने शुगर का नाम लिया, स्पाइन का प्रॉब्लम हो गया, घुटने का प्रॉब्लम दर्द हो हो जाता है, तो ये सारी चीज़ों से आप बचे रहेंगे। हाँ, अगर किसी को मान लिया गिलोय का सेवन करने से कहीं बॉडी में पेन हो जाता है तो थोड़ा सा आप शुंठी पाउडर, सौंठ का पाउडर यानी कि दो चुटकी ऐड कर सकते हैं, या फिर दो तीन चुटकी आप अजवाइन की भी साथ में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन शुंठी पाउडर जो ज़्यादा बेहतर है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लेकर के मैं आप सभी से ये विनती करूंगा कि आप इस वीडियो को कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हाँ, एक चीज़ और कहूँगा कि अगर जैसे मैंने सूर्य मुद्रा आपको दिखाई, अगर आपको इसमें फिर समझने में दिक्कत आती है तो यूट्यूब के ऊपर आप सूर्य मुद्रा सर्च करके, लिख करके सर्च कर सकते हैं। तो सूर्य मुद्रा के भी बहुत सारे वीडियो हैं, वहाँ से भी आप इसको देख करके कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।